हाई कोट ने सुनवाई के दोरान कहा कि डेरे की जितनी चल चल संपत्ती है इसकी पूरी लिस्ट वे हाई कोट में देंगे तब तक डेरे की किसी भी संपत्ती को ना तो बेचा जा सकता है ना ही इसे ट्रांसफर किया जा सकेगा इसके इलावा जिस किसी का भी इस हिंसा के दौरान नुकसान हुआ है वे इसका बियोरा राज्य के डीसी को देगा और डीसी इसकी जानकारी हाई कोट में देगा और इस पर एक बार फिर मंगलवार को सुनवाई होगी इसके लावा पंजाब वहरियाना सरकार ने स्टेटस रिपोर्ट हाई कोट में दी जिसमें हरियाना ने अपनी स्टेटस रिपोर्ट में कहा किस दौरान कुल 32 लोगों की जाने गई हैं जिन में से 28 लोग तो पंचकुला के ही हैं और 4 लोगों की अन्य जगहों पर मौत हुई वहीं पंजाब ने अपनी स्टेटस रिपोर्ट देते हुए बताया कि कुल 51 जगा पर घटनाएं घटी जुसमें से 49 आइफायार दर्च की गई आज कोट में स्टेटस मांगा गया कि कल के मेहम का क्या नुकसान हुआ और स्टेटस में ऐस पंजाब इस कंसर्ण हमारे यहां पर कोई कैयल्टी नहीं हुई और 19 आदमियों को पकड़ा गया 51 इंसिदेंस माइनर रिपोर्ट किये गए कई जगाओं पर आग लगाने की कोशिश की गई पर timely action of the security agencies उचको अरेस्ट किया गया और एक बहुत एहम आदमी डेरा सच्चा सवधा का अरेस्ट किया गया डेराज की properties के बारे में कुछ लोगों ने ये मुद्दा उठाया कि उनको attach कर देना चाहिए जो मैंने सुना अब order अभी तक आया नहीं है पर मैंने सुना उन्होंने कहा कि अगले order तक आप डेराज की property को deal with नहीं करेंगे उनको बेचेंगे नहीं पंजाब हर्याना हाई कोट के फुल बेंच ने आज अपनी सुनवाई के दोरान तीन चार दिशा नरदेश आदेश जारी किये हैं उन्होंने सच्चा सौदा डेरा की सभी संपतियां चल और अचल उनके समन्द में आंतरिक आदेश पारिक किया है उन्होंने कहा है कि अगले आदेशों तक ये सभी संपतियां वैसी की वैसी रहेंगी ना ट्रांसफर की जाएंगी ना लीज की जाएंगी ना एलिनेट की जाएगी पिछली तारिक पर हाई कोट ने सच्चा सौदा से उनकी संपतियों की सुची मांगी थी जिसको देने के लिए आज उनके उखिरने और समय मांगा है हाई कोट ने ये भी आदेश दिया है कि पंजाब और हर्याना की सरकारे जो जो इसका लिटेस्ट स्टेटस है वो की रिपोर्ट और मंगलवार को जारी करेंगी दाखल करेंगी हाई कोट में और साथ के साथ ये ऐसी घटनाएं आगे को ना हूँ इसके सबंद में भी उनकी क्या प्लैन है वो अगली तारीख पर हाई कोट में सील्ड कवर मेंगी